जैपुर के एलबर्ट हॉल पर रैली को संबोधित करते हुए राहुल गांदी ने आर्फिक संकट और बेरोजगारी के मामले को लेकर मोधी सरकार पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने दो करोड नौकरियों का वादा किया था लेकिन पिछले साल एक करोड युवा उन्हें रोजगार खो दिया और इस पर प्रधान मंत्री चुप्पी साधी हुए हैं CAA, NCR और NPR पर लंबे भाशन देने वाली मोधी इस मुद्धे पर कुछ नहीं बोलते राउल गान्दी ने कहा कि युवा देश की सबसे बड़ी पूंजी है लेकिन 21 वी सदी का हिंदुस्तान अपनी इस पूंजी को बरबाद कर रहा है आज देश का युवा कॉलिज स्कूल में जाकर पढ़ता है लेकिन पढ़ाई के बाद उसे रोजगार नहीं मिलता युवा पीडी इस देश के लिए जो कर सकती है वह उसे करने ही नहीं दिया जा रहा रहुन ने कहा कि देश का हर युवा मौजूदा हालात को जानता है हर देश के पास कोई न कोई पूंजी होती है अमेरिका के पास हतियार सबसे बड़ी नेवी, एरफोर्स और आर्मी है साओधी के पास तेल है, हर देश के पास कुछ न कुछ पूंजी है हिंदुस्तान के पास उसकी सबसे बड़ी पूंजी, उसके करोड़ो युवा है हमारे पास दुनिया की सबसे और अच्छे होशार युवा है पूरी दुनिया इस बात को मानती है कि हिंदुस्तान का युवा पूरी दुनिया को बदल सकता है दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ और जो आज पर्फॉर्मस आये हैं जुनोंने गाना गाया उनका मैं धन्यवाद करता हूँ और उनका भी यहां स्वागत करता हूँ देश की हालात इस देश का हर युवा जानता है और पहचानता है हर देश के पास कोई ना कोई पुझी होती है अमरीका के पास बड़े-बड़ी हत्यार दुनिया के सबसे बड़ी नेवी एर फोर्स आर्मी सब्सक्राइबिया के पास तेल और हिंदुस्तान के पास आप लोग हमारे करोणों युवा हमारे पास और कुछ नहीं है हमारे पास तेल नहीं है अमेरिका का हम मुकाबला हत्यारों से नहीं कर सकते मगर हमारे पास दुनिया के सबसे अच्छे होश्यार युवा है आपके सपने और जब मैं कहता हूँ हमारी पूंजी है मैं सिर्फ आपकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं आपके सपनों की बात कर रहा हूँ मैं आपके घ्यान की बात कर रहा हूँ आपके समझ की बात कर रहा हूँ पूरा देश और पूरी दुनिया इस बात को मान के चलती है कि हिंदुस्तान का युवा सिरफ हिंदुस्तान को नहीं देश को बदल सकता है दुनिया को बदल सकता है देश को नहीं दुनिया को बदल सकता है अमरीका के राश्रपती ने कहा था उबामे ने कहा था चाइना और हिंदुस्तान का मुकाबला अमरीका नहीं कर पाएगा पूरी दुनिया से अलग-अलग देशों से लोग हिंदुस्तान के युवाओं में इन्वेस्ट करने के लिए आया करते थे अपना पैसा हिंदुस्तान में इन्वेस्ट करते थे क्योंकि वो आप सब में भरोसा करते थे वो जानते थे कि हिंदुस्तान का युवा हिंदुस्तान को खड़ा कर देगा और पूरी दुनिया को बदल देगा इसलिए वो यहाँ अपना पैसा लाते थे और आज मैं स्टेट से दुख से कहता हूँ कि 21 सदी का हिंदुस्तान अपनी पूंजी को जाया कर रहा है, बर्बाद कर रहा है जो आप इस देश के लिए करना चाहते हो और कर सकते हो उसको आपकी सरकार और हमारे प्रधान मंत्री होने नहीं दे रहे है आज हिंदुस्तान का युवा कॉलेज युनिवर्सिटी में जाके पढ़ता है, स्कूल में पढ़ता है और बेरोजगारी का सपना देखता है युनिवर्सिटी और कॉलेज के बाद आपको आईस हिंदुस्तान में रोजगार नहीं मिल सकता है पिछले साल हिंदुस्तान में एक करोड युवाओं ने रोजगार खोया है फिर से दोरा देता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की थी पिछले साल एक करोड युवाओं ने इस देश में रोजगार खोया है और जहाँ भी हमारे प्रधार मंत्री जाते है लंबे लंबे भाशन देते है नर्सी की बात होगी CAA की बात होगी NPR की बात होगी मगर जो देश के सामने जो सबसे बड़ी समस्या है जो इस देश के हर परिवार को चुपती है माता पिता को लगती है युवाओं को जो दुख होता है उसके बारे में हमारे प्रधान मंत्री एक शब नहीं बोलते है एक शब नहीं बोलते है यह हुआ क्यों UPA के समय मैं आपको याद दिल अना चाहता हूँ 9% हिंदुस्तान की ग्रोथ रेट थी इंदुस्तान की ओर देख रहा है और आज नए तरीके से नापा जाता है GDP नए तरीके से नापा जाती है तब 5% ग्रोथ है अगर आप पुराने तरीके से नापे UPA वाले समय के तरीके से नापे तो 0.5% ग्रोथ रेट है हिंदुस्तान का अच दाइप परसेंट याद रखिए शर्म की बात है यह हुआ क्यों UPA के समय UPA के समय हम सरकार का पैसा किसानों को गरीबों को देते थे मनरेगा बोजन का अधिकार यह हमारे प्रोग्राम्स थे हम गरीबों को पैसा क्यों देते थे मैं थोड़ा समझाना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी शायद एकनोमिक्स पड़े नहीं है समझे नहीं है अर्ध्यवस्ता जब चलती है जब गरीबों के जेब में पैसा आता है और बड़ा साधारन सा सिस्टम है कोई टूथपेस्ट कोई साबुन कोई शर्ट कोई पतलून कोई जूता जैसे ही हिंदुस्तान के गरीब लोग माल खरीदते थे वैसे ही फैक्टरियां चालू हो जाती थी जैसे ही फैक्टरियां चालू हो जाती थी कोई फैक्टरी शर्ट बनाती झाल